Hello friends, welcome to all India GK. All India GK में आपका स्वागत है। ये है थर्ड वीक Hindu vocabulary का video that ranges from sixteen of February to twenty second of February. तो थर्ड वीक के अंदर ये vocabulary के वर्ड्स हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके पहले वाला जो वीडियो था वो फोर्टनाइटली वीडियो था जो कि फर्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए था। तो उसमें हमने दो हफ्ते के vocabulary के मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स क्लब करे थे। ये थर्ड वीक का है। ऐसे ही हम वीकली वीडियोस आप तक लेकर आएंगे इसके थ्रू। ये प्रस्तुत करूंगा मैं ayussh sanghi, और चैनल का नाम ध्यान रखें, चैनल का नाम है all India GK. तो आइए देखते हैं पहला वर्ड Hindu vocabulary के लिए इंपॉर्टेंट कौन सा था और वो किस आर्टिकल से निकल कर आता है। The first word is work horse. Work horse ये आता है इस आर्टिकल से। सोलह फरवरी का आर्टिकल था, ISRO sets the bar high. आप जानते हैं कि इसरो ने एक बहुत महत्वपूर्ण रॉकेट लॉन्च करा है जिसमें एक सौ चार सैटेलाइट्स का लॉन्च हुआ था। तो ये hindu में एक आर्टिकल छप-, छपा था जिसमें जो वर्ड यूज किया गया था वो था वर्क हॉर्स। तो वर्क हॉर्स का मतलब होता क्या है? वर्क हॉर्स का मतलब होता है किसी भी तरह की कोई भी मशीन, जैसे कि इस केस में जो लॉन्च व्हीकल है वो एक मशीन है। A launch vehicle is a kind of machine which works dependably for a longer period of time, जो एक ज़्यादा समय तक चलने वाली मशीन होती है। तो एक सैटेलाइट लॉन्चिंग मशीन या एक ऐसी मशीन जिसपे सैटेलाइट्स रख के लॉन्च करी जाती हैं, वो बहुत ऊपर तक सैटेलाइट्स को लेकर जाती है जब तक सैटेलाइट्स को स्पेस में डिसबर्स नहीं कर दिया जाता। That is considered to be a work horse, उसे वर्क हॉर्स माना जाता है। तो एक कोई भी ऐसी मशीन जो कि डिपेंडेबली काम करती है ज़्यादा लंबे समय तक, उसे वर्क हॉर्स का नाम दिया जाता है। तो आप जानते हैं कि जैसे मान लीजिए हम लोग एक फार्म को देखते हैं, एक फील्ड को देखते हैं, एक खेत को देखते हैं, वहाँ पे पुराने ट्रैक्टर होते हैं। तो पुराना ट्रैक्टर बहुत लंबे समय तक चलता है, तो उसको कहा जाता है it is a work horse for him. ये इसके लिए वर्क हॉर्स कहा जाता है, it is a work horse. तो farmers old tractor is a work horse for him, उनके लिए वर्क हॉर्स है। तो this is considered to be the use. इस तरीके से हम एक स्टेटमेंट में इस वर्ड का यूज करते हैं। दूसरा वर्ड है सीमेंट्स। ये इसी आर्टिकल से निकल कर आता है, इसरो वाले आर्टिकल से। वर्ड का नाम है सीमेंट्स। सीमेंट एक तरीके का आप जानते हैं क्या होता है, इससे बिल्डिंग वगैरह बनती है। तो सीमेंट जिस तरीके से यूज होता है किसी भी बिल्डिंग की नींव को मजबूत बनाने के लिए, उसी तरीके से सीमेंट्स का मतलब होता है, इसको इंग्लिश में यूज करा जाता है किसी भी दो चीजों को जोड़ने के लिए या पूरी तरीके से सीमेंट करने के लिए। अटैच विद सीमेंट, स्ट्रेंथन, किसी भी चीज को जोड़ना। Like our relationship is cemented, मतलब जुड़ी हुई है। जैसे सीमेंट से पत्थर जोड़ने के काम आता है, सिमिलरली दो लोगों के बीच में सीमेंट करने के काम आता है कोई भी चीज, it is considered to be cement. तो आपने सीमेंट का यूज करा पत्थर जोड़ने के लिए, तो प्लेयर की परफॉर्मेंस जो है वो अपनी टीम में सीमेंट हो गई है। विराट कोहली की performance can be said to be cemented in the place in his team. तो players performance is cemented his team his place in the team. Cement, किसी भी चीज़ को किसी से जोड़ के रखना। आप देख सकते हैं इसको हम लोग बोलते हैं मल्टीपल यूजेज। देखिए मल्टीपल यूजेज का मतलब होता है कि आपने एक वर्ड का यूज करा है जो उसका लिटरल मीनिंग होता है। लिटरल मतलब एग्जैक्ट मतलब। सीमेंट का मतलब क्या होता है, ये जैसे आप देख सकते हैं ये चीज पत्थर जोड़ने के काम आ रही है। दूसरा जो कॉनोटेशन, दूसरा जो यूज हो सकता है सीमेंट का, वो और भी कॉन्टेक्स्ट में और भी तरीके से हो सकता है। जैसे कि एक प्लेयर की परफॉर्मेंस टीम में सीमेंट हो गई, दो लोगों का रिश्ता सीमेंट हो गया, इस चीज को हम लोग सीमेंट का नाम देते हैं। तो सीमेंट को कई तरीकों से यूज किया जा सकता है। There are multiple ways to use cement. तो यहां से मैं आपको ये बता रहा हूं कि सीमेंट का मतलब अगर आपको ऑप्शंस में कुछ सीमेंट के मतलब के सिवा और कोई भी मीनिंग दिखे, जैसे कि स्ट्रेंथन, अटैचमेंट, तो भी आप उसे सही मार्क कर कराएंगे। तीसरा वर्ड देखिए इसी आर्टिकल से आता है ल्यूक्रेटिव। ल्यूक्रेटिव एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है कमर्शियलाइजेशन के लिए। ल्यूक्रेटिव का मतलब होता है कि आप किस तरीके से प्रॉफिट कमाते हो। प्रॉफिट, ल्यूक्रेटिव का मतलब होता है profit, producing a great deal of profit, बहुत ज्यादा प्रॉफिट निकालना, उसको ल्यूक्रेटिव कहा जाता है। तो ल्यूक्रेटिव का मतलब जैसे कि कई बारी पैसे जो आप कमा लेते हैं, जैसे कि इसरो ने बाकी सारी कंट्रीज की सैटेलाइट लॉन्च करके खूब सारा पैसा कमाया, तो launching of satellites of other countries is lucrative for ISRO, ISRO lucrative for ISRO और प्रॉफिटेबल फॉर इसरो। आईपीएल एक ल्यूक्रेटिव टूर्नामेंट है प्लेयर्स के लिए, तो बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं, करोड़ों में उनकी बोली लगाई जाती है, तो ल्यूक्रेटिव टूर्नामेंट है। इसके बाद नया टर्म है, इसी आर्टिकल से आता है, पेलोड। पेलोड का मतलब क्या होता है? देखिए पेलोड एक ऐसा टर्म है जो कि हम लोग नॉर्मली सैटेलाइट्स के साथ, लॉन्चिंग व्हीकल्स के साथ यूज करते हैं, ऑटोमोबाइल्स के साथ, व्हीकल के साथ यूज करते हैं। पेलोड का मतलब ये होता है कि किस तरीके से आप लोड आपका व्हीकल ले सकता है। तो हम बोलते हैं हमारी गाड़ी 1600 सीसी की है, 2200 सीसी की है, 2800 सीसी की है, तो लोड, लोड कितना ले सकते हो on the basis of cubic capacity. तो पार्ट ऑफ व्हीकल्स लोड, एक व्हीकल लोड कितना ले सकता है, पेलोड। एक स्पेशली देखा जाता है एयरक्राफ्ट के केस में, जैसा कि मैंने आपको बताया लॉन्च व्हीकल के केस में, from which revenue is derived, passengers and cargo. तो लोड कितना ले सकता है, 10 लोगों का लोड, 10 किलो का लोड, 100 टन का लोड। तो लोड कितना ले सकता है, क्योंकि जितना वो लोड ले पाएगा उसके अकॉर्डिंग उसको पैसा मिलेगा। जितने ज़्यादा लोग बिठाओगे उतना ज़्यादा पैसा मिलेगा, जितना ज़्यादा माल रख के ले जाओगे उतना ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो that is considered to be payload, उसे पेलोड का नाम दिया जाता है। तो पेलोड का सेंटेंस में यूजेज किस तरीके से देखा जाता है, आइए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं ये सैटेलाइट है, दिस इज अ सैटेलाइट। ये सैटेलाइट लॉन्च करता है हमारा, हमारी कंट्री में इसरो, यूएस में नासा करता है। सो, अब इसका पेलोड अगर जानना है तो इसमें ये चीज़ या ये सैटेलाइट या ये लॉन्च व्हीकल कितना लोड कैरी कर पाएगा, कितना लोड स्पेस में भेज पाएगा, उस चीज़ को पेलोड कहा जाता है। The payload of the rocket determines the revenue it will generate. जो रॉकेट का पेलोड है वो डिटरमिन करेगा कितना रेवेन्यू जनरेट होगा, यानी कि कितने, जितनी ज़्यादा सैटेलाइट छोड़ेगा उतना ज़्यादा रेवेन्यू कमाएगा। So payload of the rocket determines the revenue it will generate.
अगला आर्टिकल है 16 फरवरी का, the foul air we breathe. इस आर्टिकल से जो वर्ड निकलता है उस वर्ड का नाम है परवेड। परवेड, परवेसिव। तो परवेसिव, परवेड, परसीव, देखिए spread through and be perceived in every part of. आपको परसीव करना है हर एक तरीके से, हर पार्ट में उसको स्प्रेड करना है हर एक तरीके से। Spread through and be perceived in every part, हर जगह आपको परसीव करा जाए, हर जगह आपको एक्सेप्ट करा जाए, परवेड। सो यूज देखिए, द ब्लूनेस, ये देखिए आप आसमान देख सकते हैं और आप समुंदर देख सकते हैं, नीला समुंदर है, नीला आसमान है। Blueness pervades the sky and the ski sea. तो ये जो नीला रंग है ये स्काई पे भी हावी है और सी में भी हावी है। Sky and sea, it is pervading the sky, मतलब ये चीज पूरी फैली हुई है, स्प्रेड आउट है आसमान में भी और समुंदर में भी। Blueness, blue colour, pervasive, pervade. Change of guard, 17 February का आर्टिकल, एक वर्ड था इमिनेंट। इमिनेंट, देखिए यहां मैं आपको बता दूं, एक वर्ड होता है एमिनेंट, ई, ये वर्ड है imminent, I, I double M I N E N T, दोनों का मतलब फर्क होता है। एमिनेंट का मतलब होता है कि कोई बहुत माना हुआ इंसान, एमिनेंट पर्सन। इमिनेंट का मतलब होता है कोई चीज जो होने वाली है, about to happen, imminent, this thing is imminent, यानी कि ये चीज होने वाली है। तो बारिश होने वाली है, जब आपको काला बादल दिखता है आपको लगता है that rain is imminent, it is about to happen. Dark cloud signal that rain is imminent, rain imminent है। आप देख पा रहे हैं कि ये जैसे घने बादल हैं तो रेन जो है वो इमिनेंट है। अगला वर्ड देखिए, द बम्प्स अहेड, स्पाइकिंग। इस आर्टिकल में एक वर्ड था स्पाइकिंग, स्पाइक। स्पाइक मतलब कोई बहुत ही नुकीली चीज, स्पाइक। जैसे वो आपने देखा होगा जो रेसर्स होते हैं, रनर्स होते हैं, वो स्पाइक्स नाम के जूते पहनते हैं क्योंकि उसके नीचे कांटे गड़े होते हैं, long long sharp points. Pierce with a sharp point, pierce का मतलब किसी भी चीज को घुसा देना, एक शार्प पॉइंट, एक शार्प नुकीली चीज को किसी चीज में पियर्स कर देना, उसको स्पाइकिंग का नाम दिया जाता है। That is known as spiking, pierce with a sharp point. तो स्पाइकिंग का सेंटेंस में यूज कैसा होता है, आइए देखते हैं। The thorns spiked his feet, मतलब वो कांटों के ऊपर चल लिया। तो जो थॉर्न्स हैं, ये देख सकते हैं आप लोग, थॉर्न्स कांटे हैं, इनके ऊपर चला तो इसका जो, इसके जो पैर हैं उसमें स्पाइक गड़ गए, ये थॉर्न्स पियर्स हो गए। तो thorns spiked his feet, this is considered to be spiked, spiking. अगला आर्टिकल है बम्प्स अहेड, 17 फरवरी का आर्टिकल है और जो वर्ड यूज किया गया था वो था प्लमिटेड, प्लमइटेड, प्लमिटेड। प्लमिटेड करना या प्लमिट करना मतलब गिर जाना, एक चीज को अपनी इंपॉर्टेंस से रिड्यूस करना। मतलब आप यहां पे थे, आपकी सक्सेस इतनी थी, आप प्लमिट करके यहां पहुंच गए। आपका स्कोर 95% था, आप 45% पे आ गए। This is known as plummeting. Fall और drop straight down at high speed. High speed मतलब तेजी के साथ आप गिरे हैं नीचे। आप गिरे हैं का मतलब आप ऐसे नहीं गिरे हैं, आप स्कोर में गिरे हैं, आप परफॉर्मेंस में गिरे हैं, आप किसी भी चीज में सक्सेस में गिरे हैं। फॉल और drop straight down at high speed, plummeted.
तो प्लमेट करना, company's performance plummeted after the sudden policy change. Company की पॉलिसी प्लमेट कर गई, गिर गई और बहुत तेजी से गिरी जैसे ही उन्होंने पॉलिसी चेंज करी। इसका मतलब कंपनी की पॉलिसी सही नहीं थी, company's performance plummeted. Next term is divergence. Divergence, divergence जो आता है वो वर्ड बनता है डाइवर्ज, डाइवर्ज से। This is the term, इससे वर्ड बनता है डाइवर्जेंस। किसी भी चीज को डाइवर्ज कर देना, घुमा देना, अपने रास्ते से भटक जाना या अपने रास्ते से दूसरा रास्ता पकड़ लेना, डाइवर्ज। आपको यहां जाना है, आप यहां से डाइवर्ज होके यहां चले गए, आप यहां से डाइवर्ज होके यहां चले गए। डाइवर्जेंस, द प्रोसेस और स्टेट ऑफ डाइवर्जिंग, डाइवर्ज करना। तो आपने डाइवर्ज करना, the new road divergence is confusing for travellers. पहले रास्ता यहां जा रहा था, अब रास्ता यहां चला गया है, तो लोगों के लिए कंफ्यूजन हो गया है, डाइवर्जेंस हो गया है। New road divergence is confusing for travellers, divergence. Massacre in Sehwan, 18 February Hindu का आर्टिकल है। इसमें जो टर्म यूज किया गया था that term is venerated. Venerated बनता है, एक वर्ड है वेनरेट, उससे। तो वेनरेट एक सिंगुलर टर्म है। इसका क्या मतलब होता है देखिए, with great respect, regard with great respect, revere, revere करना, रिगार्ड करना, इज्जत करना, किसी भी, किसी को भी इज्जत से देखना, रिवियर करना। तो revere, regard, great respect, venerate, सबका एक मतलब होता है। I venerate my parents, I regard my parents, I revere my parents, I venerate my, uh, my idol, I venerate Sachin Tendulkar. It's veneration, reverence, regard. So the guru is venerated among the disciples. गुरु की अपने डिसाइपल्स, अपने फॉलोअर्स, अपने लोगों के बीच में बहुत ज्यादा इज्जत है, रिगार्ड है, वेनरेटेड। इसी आर्टिकल में एक और टर्म था सिंक्रेटिज्म। सिंक्रेटिज्म, सिंक्रीट और सिंक्रेटिज्म। तो सिंक्रेटिज्म का मतलब क्या है? सिंक्रीट करना, किसी भी चीज को जोड़ देना, अमालगमेट करना। अमालगमेट करना, जोड़ देना, दो चीजों को मिला देना, मर्ज कर देना। This is considered to be amalgamation. Attempted amalgamation of different religions, culture, school और थॉट। कुछ किसी भी चीज को आपने अमालगमेट कर दिया, जोड़, जोड़ दिया। जैसे कि इंडिया को एक सेक्युलर कंट्री कहा जाता है। सेक्युलर मतलब यहाँ पे अलग-अलग रिलीजन, कल्चर, डिस्टिंक्टिव लोगों के, डिस्टिंक्टिव थॉट प्रोसेस के लोगों को मिलाया जाता है, अमालगमेट करता है, तो उसको सिंक्रेटिज्म का नाम दिया जाता है। सिंक्रीट, सिंक्रेटिज्म, यानी कि you have tried to syncrete और सिंक्रेटिज्म बिटवीन टू रिलीजन्स और बिटवीन टू कल्चर्स और between students of two schools, syncretism. तो इसका यूज कैसे होगा स्टेटमेंट में, आइए देखते हैं। Indian civilization is a syncretism, यही एग्जाम्पल दिया था मैंने आपको। सेक्युलर, अगर आप सेक्युलर हो, अगर आप सेक्युलरिटी दिखाते हो, इसका मतलब आप सिंक्रेटिज्म हो, आप सिंक्रेटिज्म करते हो। सेक्युलर का मतलब क्या है? आप अलग-अलग रिलीजन्स को आपस में जोड़ते हो। It is considered to be syncretism. तो हिंदुस्तानी सिविलाइजेशन जो है वो सिंक्रेटिज्म की तरफ बढ़ रही है, that is syncrete. Caliphate, कैलिफेट एक इंपॉर्टेंट टर्म है, ये एक मुस्लिम रूलर के साथ एक जुड़ा हुआ है जिनको कैलिफ या चीफ मुस्लिम रूलर के नाम से जाना जाता है। जहां पे भी आप ये टर्म देखें तो ये टर्म मुस्लिम रूलर के साथ आप एसोसिएट कर सकते हैं। द रूल और रेन ऑफ द कैलिफ, या एक किसी भी मुस्लिम रूलर का रूल या रेन, रेन सुप्रीम करता है caliphate, caliph. So he is the caliph, he is the Muslim ruler. Babur, Akbar were caliph, they were chief Muslim rulers. So Islamic State wants to establish a caliphate in the world. वो मुस्लिम रूल पूरी दुनिया में बनाना चाहते हैं इस्लामिक स्टेट। इसको कहा जा रहा है कैलिफ, कैलिफेट। तो कैलिफ का मतलब है Muslim ruler. Next term is ferocious. Ferociously, बहुत ज्यादा अग्रेसिवली, अग्रेशन दिखाना, गुस्सा दिखाना, वायलेंस दिखाना, उसे कहा जाता है फेरोशियस। क्रूएल, बहुत ही घटिया, फियर्स, वायलेंट, मतलब आप किसी के नुकसान के लिए काम कर रहे हो, किसी को दुख देने के लिए काम कर रहे हो, वायलेंट तरीके से काम कर रहे हो। Ferocious, the tiger is ferocious, the lion, lion is ferocious. वो क्रूअल है, वो वायलेंट है, वो मार देता है पकड़ के, खा जाता है आपको। फेरोशियसली। तो फेरोशियसली का सेंटेंस में यूजेज कैसे देखा जाता है, आइए देखते हैं। The tiger attack the sheep ferociously. कोई रहम नहीं खाई, शीप को मारा, उसका चीर हरण कर दिया, उसका मांस खा लिया। Tiger attack the sheep ferociously. The next term is dismantled. Dismantled का क्या मतलब है? What do we mean by dismantled? Take a machine और स्ट्रक्चर टू पीसेस। किसी भी चीज को डिसमेंटल कर देना। भाई सिंपल सी बात है, आपके पास एक कैमरा है, ठीक है, कैमरे का आपने स्टैंड निकाल दिया, आपने उसकी बैटरी निकाल दी, आपने उसकी स्क्रीन निकाल दी, तो वो क्या हो गया? वो डिसमेंटल हो गया अलग-अलग तरीकों से। तो डिसमेंटल करना, किसी भी चीज़ को खोल देना, अलग-अलग कर देना। आपने फ़ोन की बैटरी निकाल दी, सिम कार्ड निकाल दिया, स्क्रीन अलग रख दी, एलसीडी अलग रख दी, कवर निकाल दिया, तो it means you have dismantled the phone. TV को, फ्रिज को, चीज़ों को डिसमेंटल किया जाता है, डिसमेंटल्ड इनटू पीसेस। तो ये देख सकते हैं बिल्डिंग को डिसमेंटल किया जा रहा है। एक इलीगल बिल्डिंग थी, it was dismantled following the court's orders, उसको नीचे गिराया गया, तोड़ दिया गया, डिसमेंटल कर दिया गया। चैंपियंस लीग आर्टिकल था, भाई देखते हो चैंपियंस लीग, नहीं देखते हो? बताना एपीएल में किसका कितना का ऑक्शन हुआ। इसमें जो टर्म यूज किया गया था वो था डुअल्स। डुअल्स, डुअल्स का मतलब है एक कॉन्टेस्ट है जो दो लोगों के बीच में अरेंज किया गया है in order to settle a point of honour. दो लोगों के बीच में कॉन्टेस्ट है, जो जीतेगा उसी को वो चीज मिलेगी, उसी को इज्जत मिलेगी। तो डुअल्स अरेंज किए जाते थे पुराने जमाने में राजाओं, राजा महाराजाओं के बीच में। अब वो सेटल करे जाते हैं स्पोर्टिंग इवेंट्स में, क्रिकेट में। दो टीम्स के बीच में कॉन्टेस्ट है, जो जीतेगा वो डुअल्स ले जाए, वो ऑनर हो जाएगा। That is considered to be duels. D U E L S, नाम ध्यान रखें, डी यू ई एल एस। इसको कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज कर सकते हैं dual, D U A L S से, तो कृपया ऐसा ना करें, आप डुअल्स के साथ ही चलें। इस डुअल्स का मतलब अलग होता है, मतलब डबल पेयर, दो लोग, इसको इसको कहते हैं duel, D U A L. D U E L का मतलब है दो लोगों के बीच में कंपटीशन, कॉन्टेस्ट, जिससे कि किसको कौन जीतेगा, किसको रिकग्निशन मिलेगी, वो यहां से देखा जाता है।
So Roger Federer and Rafael Nadal, Rafa कहा जाता है इन्हें, फेडरर और Rafa are famous for their duels. आपस में कंपीट करते हैं, जो भी जीतता है उसे ऑनर मिलता है, उसे इज्जत मिलती है। Famous for their duels. Anecdote, इसी आर्टिकल में एक टर्म था एनेक्डोट, बहुत ही अच्छा मजेदार टर्म है। एनेक्डोट का मतलब है किसी भी तरह की एक असली कहानी, एक real incident, this is a real story जो कि आपको बहुत ज़्यादा हंसाती है या आपको इंटरेस्ट दिलाती है। तो एक कहानी, interesting story about a real incident और पर्सन जो कि आपको अम्यूज करती है, इंटरेस्ट आपका जगाती है, उसे एनेक्डोट कहा जाता है। तो कई बार ऐसा होता है कि आप अपना एक एनेक्डोट अपनी कहानी सुनाते हो जिससे दूसरे लोग हंसते हैं, तो आप अपना एक्सपीरियंस बताते हो, दूसरे लोगों को इंटरेस्ट आता है उससे, तो उस चीज़ को एनेक्डोट कहा जाता है। तो मोस्टली इस टर्म का यूज़ करा जाता है किसी भी अम्यूजिंग चीज़ के लिए, अम्यूजिंग थिंग। तो देखिए क्या है, Tenaliram's anecdotes are famous for their wittiness. Tenaliram ये ऑथर हैं, राइटर हैं, इनके एनेक्डोट्स हैं, इनकी शॉर्ट स्टोरीज हैं जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हैं लोगों को हंसाने के लिए, विटिनेस के लिए। इसके बाद जो टर्म का यूज़ करा जाता है वो है फोकलोर। फोकलोर तो आपको पहले समझाते हैं मतलब फोक का क्या होता है। फोक का मतलब होता है किसी भी तरह का लोकल कल्चर, जैसे कि फोक डांस, भांगड़ा, गिद्दा फोक डांस है, ठीक है, गरबा एक फोक डांस है। यानी कि लोकल कल्चर क्या है, कल्चर आप क्या फॉलो करते हो वो फोक के अंदर आता है। तो फोक यानी कि उस स्टेट का कल्चर, उस सिटी का कल्चर। फोकलोर का मतलब क्या हुआ, ट्रेडिशनल बिलीफ, कस्टम, आपका विश्वास क्या है, आपके कस्टम्स क्या है, स्टोरीज ऑफ कम्युनिटी, आपकी कम्युनिटी की कहानियां, pass through generations by word of mouth. तो आपको सुनाया जाता है कि हमारे यहाँ ऐसा होता था, इस तरीके से शादी होती है, इस तरीके से बच्चों को बड़ा करा जाता है, फोकलोर। तो आपके जो कस्टम्स हैं, कल्चर है, बिलीफ है, उसके हिसाब से जो कहानियाँ शुरू होती चली जाती हैं उसको फोकलोर कहा जाता है। तो जितनी भी ट्रेडिशनल बिलीफ्स हैं, कस्टम्स हैं, उनको फोकलोर कहा करा जाता है। तो फोक को और फोकलोर को आप कंफ्यूज ना करें। फोकलोर का आप स्टेटमेंट में यूज देखें किस तरीके से होता है। Folklore about the fort of Bhangarh is scary, मतलब उनकी जो कहानियां हैं, पुरानी कहानियां जिस तरीके से चली जाती थी वो डरावनी है। Folklore is scary. अगला टर्म है रिवेटिंग, रिवेट और रिवेटिंग। अच्छा टर्म है। रिवेटिंग का मतलब है कोई चीज जो आपका पूरा का पूरा अटेंशन खींच ले, आपका पूरा ध्यान खींच ले, मतलब आप उस चीज में पूरी तरीके से घुसे हुए हो, कंप्लीटली एनग्रॉस्ड, घुसना एक चीज में, मतलब आपका ध्यान उस चीज में लगा हुआ है, completely engrossed. So the cricket match was riveting, मतलब क्रिकेट मैच में लोग बहुत बुरी तरीके से घुसे हुए थे, उसमें खूब इंटरेस्ट ले रहे थे। कंपेलिंग, कंपेलिंग का मतलब एक चीज आपको कंपेल करती है उसका ध्यान लगाने के लिए। तो this kind of class is compelling. आप मेरा लेक्चर सुन रहे हो, मेरी आवाज सुन रहे हो, दिस लेक्चर इज कंपेलिंग, आप पूरे के पूरे अटेंशन के साथ सुन रहे हो। रिवेटिंग है, कंपेलिंग है, एनग्रॉसिंग है आप लोगों के लिए।
तो रिवेटिंग का मतलब क्या है, सेंटेंस में कैसे यूज करा जाता है? The Harry Potter series is a riveting one, which means इसका मतलब है कि ये कंपेलिंग है आप लोगों के लिए। जो भी पढ़ता है हैरी पॉटर वो खो जाता है किताब में, वो बाहर निकलने का उसका मन नहीं करता है। रिवेटिंग, रिवेटिंग है, कंपेलिंग है, एनग्रॉसिंग है, उसमें पूरे दिलो दिमाग ध्यान के साथ आप उसमें घुस जाते हो, riveting. Next term is amplified. Amplify मतलब किसी भी चीज़ को एम्पलीफाई करना, बढ़ाना। तो एम्पलीफाई मतलब आपने एक स्पीकर की वॉल्यूम बढ़ा दी, increase the volume of sound specially using an amplifier. तो एक तो चीज़ है कि भाई आपने टेप रिकॉर्डर पे बजा दिया, फिर आपने उसमें एम्पलीफायर लगाया तो उसकी साउंड और ज़्यादा बढ़ गई, तो उसको एम्पलीफायर करवाया जाता है, एम्पलीफायर कहा जाता है। एम्पलीफाई करना, बढ़ा देना, वॉल्यूम बढ़ा देना, साउंड बढ़ा देना, स्पीड बढ़ा देना, it is known as amplifier और amplified. Increase the volume of specially using an amplifier. Amplified volume was too loud to bear, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम थी। आपने जैसे कभी आप रेस्टोरेंट्स वगैरह में गए हो, लाउंज में गए हो, वहाँ पे वॉल्यूम इतनी ज़्यादा होती है, इतनी ज़्यादा होती है कि वो बात नहीं हो पाती उसमें, अनबेरेबल हो जाता है। Next term is extravaganza. Extravaganza मतलब बहुत ज़्यादा स्पेक्टेकुलर, बहुत बढ़िया, खूब बढ़िया अरेंजमेंट था। आपको खाने के लिए तीन चीज़ें चाहिए लेकिन तीस चीज़ें दे रखी हैं, तो उस खाने को या उस मील को कहा जाता है एक्स्ट्रावगेंट। एक इलेबोरेट यानी कि खूब बढ़िया, स्पेक्टेकुलर, बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट और प्रोडक्शन। आपका एंटरटेनमेंट किया गया था एक एक्स्ट्रावेंट, एक्स्ट्रावेगेंट तरीके से। तो एक पिज्ज़ा है, एक पिज्ज़ा में जब एक आध टॉपिंग होती है, दो टॉपिंग होती है, उसे नॉर्मल पिज्ज़ा कहा जाता है। लेकिन इसी पिज्ज़ा में अगर दस टॉपिंग डाल दो तो उसको एक्स्ट्रावेगेंजा कहा जाता है। Non veg extravaganza, veg extravaganza. तो एक एलैबोरेट है, बहुत ज़्यादा है, स्पेक्टेकुलर है एंटरटेनमेंट और प्रोडक्शन, एक्स्ट्रावेगेंट। तो उसका सेंटेंस में कैसे यूजेज होता है देखिए, IPL extravaganza is a million dollar affair. So IPL का एक्स्ट्रावेगेंजा है मतलब बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं आईपीएल में। It is a million dollar affair. बहुत सारा पैसा लोग लगाते हैं, देखने आते हैं, खूब ज़्यादा चेयर करते हैं, तो एक एक्स्ट्रावेगेंजा के नाम से ये जाना जाता है। तो ये थे इस हफ्ते के most important vocabulary words. Please आप भी हमें लिख के भेज सकते हैं, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं किन किन वर्ड्स का मतलब आप जानना चाहेंगे हम लोगों से। ये हिंदू vocabulary की जो सीरीज़ है ये उन स्टूडेंट्स के लिए काम आएगी जो कि बैंक के एग्जाम्स देने वाले हैं, स्पेशली SBI PO, जो सिर्फ कुछ ही दिन दूर है, तकरीबन दो महीने दूर है। SSC, CGL के जो एग्जामिनेशंस होते हैं, इन सब चीज़ों के जो एग्जामिनेशंस होते हैं, इन सब में ऐसे vocabulary के वर्ड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो आप प्लीज़ हमें फॉलो करें और ऐसे वीडियोज़ के लिए all India GK official, ये हमारा फेसबुक हैंडल है, यहाँ पे आप हमें लिख सकते हैं, यहाँ से आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे हमारे सारे वीडियोस के। और टेलीग्राम चैनल है, यहाँ से भी आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। All India G K dot com ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ से आपको इस वीडियो का या ये जो पीपीटीज आप देख रहे हैं, ये स्लाइड्स आपको वहाँ से मिल सकती हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये बताएं कि आप और किन-किन चीज़ों पे वीडियोस देखना चाहेंगे। तो चैनल का नाम है all India GK. Don't forget to press the bell button in order to subscribe. Thank you for watching this series. Bye.